Good morning dear students. हम फंजाई को डील कर रहे थे। लास्ट लेक्चर पे हमने पक्सीनिया लिया था और अब हम ले रहे हैं बेसिडियोमाइकोटिना का मेंबर Agaricus. Agaricus जो है, इस Agaricus का जो ऑर्डर है वो ऑर्डर है अगेरिकेल्स। अगेरिकेल्स ऑर्डर है। इसके बारे में हम अब डिस्कस करेंगे। तो अगेरिकेल्स जो ऑर्डर है, उस ऑर्डर के पहले मैं तुमको कुछ इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स बता देती हूँ फैमिली के और ऑर्डर के। तो अगेरिक, अगेरिकेल्स जो ऑर्डर है, उस ऑर्डर में इम्पॉर्टेंट जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो ये है कि जो प्राइमरी माइसीलियम होता है वो बेसिडियोस्पोर्स से जो बनता है, होमोकैरियोटिक बेसिडियोस्पोर्स से, वो बहुत शॉर्ट लिव्ड होता है। और जो सेकेंडरी डाइकैरियोटिक माइसीलियम होता है वो इसकी लाइफ साइकिल का मेजर पार्ट प्ले करता है और उसके थ्रू ही सारा इसमें टर्शरी माइसीलियम का फॉर्मेशन होता है, फ्रूटिंग बॉडी का फॉर्मेशन होता है। ये सब सेकेंडरी डाइकैरियोटिक सेकेंडरी माइसीलियम के बाद होता है। कुछ स्पीशीज़ में इसमें क्या होता है कि हाइफा जो होता है वो एग्रीगेटेड हो जाता है, इकट्ठा हो जाता है और राइजोमॉर्फ बनाता है। इनमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है वो बहुत कम होता है और कुछ स्पीशीज़ जो होती हैं इसमें वो ओइडिया प्रोड्यूस करती हैं, क्लेमाइडोस्पोर्स प्रोड्यूस करती हैं या स्क्लेरोशिया प्रोड्यूस करती हैं। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन बेसिडियोमाइकोटिना का मेंबर है, is by somatogamy, है ना, सोमेटोगेमी के थ्रू होता है। और जो मेंबर्स होते हैं वो उनके वो वेल डेवलप्ड और डिस्टिंक्ट फ्रूटिंग बॉडीज़, जिसको हम बेसिडियोकार्प्स कहते हैं, वो प्रोड्यूस करते हैं। ये जो बेसिडियोकार्प्स होते हैं ये फ्लैशी होते हैं और बड़े अच्छे बड़े साइज़ के होते हैं। जनरली जो Agaricus वाला जो फैमिली है इसमें ये बड़े साइज़ के आराम से कॉन्स्पिकुअस होते हैं। ये जो बेसिडियोकार्प्स हैं फ्लैशी हैं और नॉन सेप्से सेप्टेट जो बेसिडिया है वो हाइमीनियम के फॉर्म में डेवलप होता है, गिल्स पे या लैमिले में। तो इसको हम डिटेल में लेंगे तो तुमको ये लैमिले गिल्स वाला स्ट्रक्चर समझ में आ जाएगा। अब इसके बाद इसमें Agaricus के बाद अगेरिकेल्स के बाद अगेरिकेसी इसकी फैमिली है और अगेरिकेसी फैमिली का जो कैरेक्टर है वो ये है कि फ्रूटिंग बॉडी जो होती है वो वेल डिफरेंशिएटेड होती है। किस किस में, इसका जो पकड़ने का नीचे स्टॉक जैसी जो होती है जिसको स्टाइप कहते हैं वो, और ऊपर जो उसके अंदर फ्रूटिंग बॉडी का जो स्ट्रक्चर होता है छातेनुमा पिलियस कहलाता है। तो स्टाइप और पिलियस में डिफरेंशिएटेड होती है।
और स्टाइप के ऊपर जो एक रिंग जैसी बनती है, एनुलस कहलाती है, एक रिंग प्रेजेंट होती है एनुलस, वो प्रेजेंट होती है स्टाइप के ऊपर। ये इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है। और तीसरा इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है कि इसमें जो लैमिले होते हैं वो लैमिले इसके अंदर फ्री होते हैं, लैमिले आर फ्री। तो ये इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है एगेरिकेसी फैमिली का। अब हम लेते हैं मशरूम एगेरिकस। इसकी सिस्टमेटिक पोजीशन पहले देख लेते हैं। Mycota, kingdom Mycota, sub division, sub division Eumycota, division Eumycota, sub division Basidiomycotina. और उसके बाद अगर हम आगे बढ़ें, क्लास इसकी हाइमेनोमाइसिटीज और सब क्लास है इसकी होलोबेसिडियोमाइसिटीज और ऑर्डर अगेरिकल्स, फैमिली अगेरिकेसी। ठीक है, अब ये जो अगेरिकस है ये सेप्रोफिटिक फंगस है और जो ज़्यादातर डेड या डिकेइंग जो पत्तियाँ जो गिर चुकी हैं, मर चुकी हैं, उन पे डिके हो रही हैं, जिनका विघटन हो रहा है, उन लीव्स के ऊपर, उन जो लकड़ी के टुकड़े हैं, वुड लॉग्स के ऊपर ये ग्रो होती है, या जो मैन्योर जहाँ है, खाद बहुत है, खाद इकट्ठी है ढेर के फॉर्म में, वहाँ पे इस ऐसी वाली सराउंडिंग्स में ये ग्रो होता है रेनी सीजन में। कॉमनली इस फंजाई को हम मशरूम कहते हैं। कॉमनली इसको क्या कहा जाता है? मशरूम का कहा जाता है। ज़्यादातर इसकी सत्रह स्पीशीज़ हैं इंडिया की। अगर हम बात करें कि सत्रह स्पीशीज़ इंडिया में हैं जो ज़्यादातर कुकुरमुत्ता के नाम से जानी जाती हैं। इसी को हम ढिंगरी भी कहते हैं, कुकुरमुत्ता या ढिंगरी। कॉमनली कुकुरमुत्ता इन यूपी और ढिंगरी इसको पंजाब में कहा जाता है। अगेरिकस की जो कंपेस्ट्रिस स्पीशीज़ है वो फील्ड मशरूम के नाम से जानी जाती है और अगेरिकस की जो बायोस्पोरस स्पीशीज़ है ये कल्टीवेटेड मशरूम, जिसको वाइट मशरूम कहते हैं, उसके नाम से जानी जाती है। ये दोनों की दोनों स्पीशीज़ खाने वाली अगेरिकस की स्पीशीज़ हैं, एडिबल मशरूम्स के नाम से कमर्शियली कल्टीवेट किया जाता है इनको इंडिया में। कुछ स्पीशीज़ इसकी, जैसे एक तो मैंने यहाँ मेंशन कर रही है कि एग्जांपल है एक्सो अगेरिकस की जेंथोडर्मस, ये स्पीशीज़ इसकी पॉइजनस स्पीशीज़ होती है। ऐसे ही एक इसकी स्पीशीज़ है सिल्वेटिकस, अगेरिकस सिल्वेटिकस, वो स्पीशीज़ भी इसकी पॉइजनस स्पीशीज़ होती है।
अब हम इसका डिस्क्रिप्शन ले लेते हैं कि अगेरिकस जो है, ये तो हमने उसका जनरल ले लिया। अब हम लेते हैं कि अगेरिकस का डिस्क्रिप्शन क्या होता है, अगेरिकस कैसा होता है। तो अगेरिकस का जो माइसीलियम होता है, स्ट्रक्चर अगर हम इसकी बात करें, structure of Agaricus, structure of Agaricus की हम बात करें तो इसको हम तीन हेड्स के अंदर पढ़ सकते हैं। पहला हेडिंग, दो हेड्स के अंदर पढ़ सकते हैं। पहला हेडिंग अगर हम डिटेल में लेना चाहें तो मेरे ख्याल से वेजिटेटिव वाला पार्ट ले लेते हैं कि वेजिटेटिव माइसीलियम, और दूसरा पार्ट अगर हम इसका ले रहे हैं तो दूसरा पार्ट हम इसका फ्रूटिंग बॉडी ले लेते हैं। उस फ्रूटिंग बॉडी में हम उसका पूरा डिटेल ले लेंगे। तो वेजिटेटिव माइसीलियम इसमें किस तरीके से होता है कि वेजिटेटिव माइसीलियम जो होता है वो अंडरग्राउंड होता है और दो तरीके का होता है, एक तो प्राइमरी माइसीलियम और एक सेकेंडरी माइसीलियम। प्राइमरी माइसीलियम इसमें जो होता है अंडरग्राउंड जो होता है उसमें जर्मिने जो बेसिडियोस्पोर्स होते हैं उनके जर्मिनेशन से, बेसिडियोस्पोर के जर्मिनेशन से हाइलाइन, हाइलाइन मतलब ट्रांसपेरेंट, सेप्टेड जिसमें सेप्टा फॉर्मेशन होता है, और मोनोकैरियोटिक, मोनोकैरियोटिक मतलब एक एक न्यूक्लियाई होता है, एक सेल के अंदर एक न्यूक्लियाई। तो इस तरीके का इसका स्ट्रक्चर होता है। इस बेसिस के ऊपर ये जो प्राइमरी माइसीलियम होगा या तो ये पॉजिटिव स्ट्रेन का होगा या नेगेटिव स्ट्रेन का होगा। तो बेसिडियोस्पोर जिस तरीके का होगा, पॉजिटिव का बेसिडियोस्पोर है तो माइसीलियम जो बनेगा प्राइमरी माइसीलियम वो पॉजिटिव स्ट्रेन का बनेगा, नेगेटिव का है तो नेगेटिव बनेगा। ये प्राइमरी माइसीलियम शॉर्ट लिव्ड होता है, थोड़े से टाइम तक रहता है और जल्दी ही ये डाइकैरियोटिक सेकेंडरी माइसीलियम में कन्वर्ट हो जाता है। और ये सेकेंडरी माइसीलियम में किस तरीके से कन्वर्ट हो जाता है? By fusion of two primary mycelia of opposite strains. Primary mycelia basidiospore positive strain का, नेगेटिव स्ट्रेन का। बेसिडियोस्पोर पॉजिटिव स्ट्रेन का जर्मिनेट हुआ, जर्म ट्यूब बनाई, इलोंगेट हुआ, प्राइमरी माइसीलियम होगा। दूसरा नेगेटिव स्ट्रेन का जर्मिनेट हुआ, जर्म ट्यूब बनाई, इलोंगेट हो गया, प्राइमरी माइसीलियम बन गया। तो पॉजिटिव और नेगेटिव के दो प्राइमरी माइसीलिया एक दूसरे के कॉन्टैक्ट में जब आ जाते हैं तो उनका फ्यूजन हो जाता है और सेकेंडरी माइसीलियम बन जाता है। अब ये जो सेकेंडरी माइसीलियम है ये पेरेनियल है, मतलब हमेशा रहता है, पेरेनियल हमेशा रहता है, सर्वाइव करता रहता है, पेरेनियल है और इसमें ब्रांचिंग खूब पाई जाती है और सेप्टेशन इसमें भी होता है। जो हाइफा इसका होता है सेकेंडरी माइसीलियम का, ये जो है ट्विस्ट, जैसे रस्सी होती है उस तरीके से ये ट्विस्ट हो जाता है, ट्विस्ट टुगेदर, माइसीलियम आपस में इस तरीके से ट्विस्ट हो जाता है जैसे कि हाइफा के कॉर्ड्स बन गई हों, रस्सियाँ बन गई हों, हाइफे की रस्सियाँ बन गई हों, हाइफल कॉर्ड्स के फॉर्म में हो जाता है, जिसको हम राइजोमॉर्फ कहते हैं। इस स्ट्रक्चर को हम कहते हैं राइजोमॉर्फ। ये जो राइजोमॉर्फ होता है ये बाद में मैच्योरिटी पे इसी में सर्कुलर जो कॉलोनी होती है हाइफा, हाइफा की, ये सॉइल में बनती है, जैसे इसमें दिख रहा है सॉइल में बनती जा रही है क्योंकि वो राइजोमॉर्फ के फॉर्म में है और मैच्योरिटी पे hyphae develop into fruiting bodies at their tips और वो सर्कुलर रिंग में बनती जाती है क्योंकि जो वो पूरा का पूरा एक हाइफल कॉर्ड हो गया है तो हाइफा फ्रूटिंग बॉडी बनाता जाता है उनके टिप्स के ऊपर। तो मोर और लेस सर्कुलर रिंग का फॉर्मेशन हो जाता है और जो कॉलोनी है इस तरीके से ग्रो हो जाती है और ओल्डर पार्ट्स जो कॉलोनी हैं वो डिजनरेट होते जाते हैं और फ्रूटिंग बॉडी फॉर्म हो जाती है नेक्स्ट टाइम के लिए। तो जो रिंग बनती है, ये रिंग लार्जर डायमीटर की बनती है, बहुत बड़े डायमीटर की बनती है और उनकी सक्सेसिव जो क्रॉप्स होती हैं एक के बाद एक fruiting bodies they are produced in larger and larger ring. एक बार जो बनी उसके बाद और लार्जर, दूसरी बार बनी उससे और लार्जर, ऐसे। तो these rings are called as fairy rings, इनको कहा जाता है फेरी रिंग्स। यहाँ पे दिख रहा है आपको diagram, fairy rings, fairy rings. और फेरी रिंग्स का वो एंशिएंट बिलीफ के ऊपर है ये कि they mark the path of dancing fairies. किसको, जो डांसिंग फेरीज है उसी के पाथ को वो फॉलो करती हैं, उन्हीं मार्ग के ऊपर वो चलती हैं। उसके पीछे उसके देखो उसी पे आगे वो जो है नेक्स्ट बना है फेरी रिंग वाला जो है उसी पाथ को फॉलो करता हुआ होगा। अब तुम देख लो ये पूरा का पूरा गोला बन गया है, क्लियर कट डायग्राम बहुत अच्छा सा दिखा रखा है आपको, ये देखो। और इसमें पूरा लिखा हुआ है कि माइसीलियम सबटेरेनियन होता है, सबटेरेनियन मतलब अंडरग्राउंड होता है, सारी डायरेक्शन में ग्रो होता है, सेंटर से बाहर की तरफ। और सेंटर से बाहर की तरफ जब ग्रोथ होती है तब हम इसको कहते हैं सेंट्रीफ्यूगल ग्रोथ, मतलब हाइफा की ग्रोथ आउटवर्ड हो रही है सेंटर से बाहर की तरफ, और उसके इसलिए एक सर्कल सा फॉर्म हो जाता है, circular colony of hyphae is thus formed. तो ये देखो इंक्रीज होता जा रहा है हर साल, year after year the growth occurs on the outer edge. जो आउटर एज है उसके अंदर ग्रो होगी, क्योंकि सेंट्रल जो माइसीलियम है, मैं तुम मैंने अभी तुमको बताया कि पुराने की डेथ होती रहती है, वो डाइज होता जाता है एज के साथ साथ, और बाहर वाला जो है वो ग्रो करता जाता है। तो हर बार जो उसकी पेरिफेरी का जो साइज़ है वो बढ़ता जाएगा और एरिया बढ़ता जाएगा, तो डायमीटर इसकी बढ़ती जाएगी, ये इस तरीके से। तो ये देखो आप तो डायग्राम क्लियर कर देखो कितना अच्छा सा डायग्राम बना रखा है फेरी रिंग्स का, पुराने वाले पाथ को फॉलो करती हुई बनती जा रही है और नेक्स्ट टाइम और बड़ी बनेगी क्योंकि सेंटर वाला जो माइसीलियम हाइफा है उसकी डेथ होती जा रही है और बाहर की तरफ ये ग्रो होता जा रहा है। इस तरीके से they formed in a ring. तो सबसे पहले जो, जो बना था वो राइजोम ऑफ बना था, उसमें सर्कल बना होगा, फिर बीच वाले की डेथ हो गई, फिर बाहर और बना, फिर बाहर और बना, फिर बाहर और बना, तो उसका डायमीटर बढ़ता चला जाता है। ठीक है, अब इसका लेंगे हम रिप्रोडक्शन। माइसीलियम का और डिटेल स्ट्रक्चर अगर आपको देखना है तो नेक्स्ट स्लाइड है उसकी, वो मैं अभी वापस एक बार डिस्कस कर लूँगी और उसके बाद हम इसका रिप्रोडक्शन लेंगे। ठीक है।